नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है JK ITI MANTRA के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। ITI कंप्लीट कर चुके हैं, कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर इस बार आपकी ITI कंप्लीट होने वाली है, तो ये वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। 2023 में कौन-कौन से बड़े डिपार्टमेंट है, 10 बड़े डिपार्टमेंट की बात करेंगे जिनमें अभी-अभी फ़िलहाल भर्तियां आने वाली हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। एग्जाम पैटर्न और सिलेबस भी मैं शॉर्टकट में आपको बता दूंगा ताकि आप उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन आज से ही शुरू कर सकते हैं। और प्रिपरेशन वैकेंसी आने के बाद जो करते हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होती, पहले से आप कितने प्रिपेयर हैं ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो में 10 महत्वपूर्ण या बहुत बड़े-बड़े विभाग जैसे हाई लेवल के जो डिपार्टमेंट होते हैं उनकी बात करेंगे। छोटे डिपार्टमेंट भी है लेकिन वो एक्स्ट्रा है, यानी कि 10 तो बड़े हैं, उसके बाद छोटे डिपार्टमेंट की भी बात करेंगे। आपसे दो ही रिक्वेस्ट करता हूं मैं, एक तो वीडियो को लाइक करें और दूसरा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करके उन्हें भी बताइए कि ये 10 बड़े इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है, इनमें वैकेंसी आने वाली है। चलिए हम दोनों एक साथ तैयारी करते हैं। लाइक करना तो आपको है और सब्सक्राइब पहली बार आई हैं तो कर लीजिए। देखिए पहला जो आपके पास डिपार्टमेंट है, लोगो देख के कुछ बच्चे तो पहचान जाते हैं, उन्होंने ITI कर रखी है आराम से और अब इन्हीं डिपार्टमेंट की तलाश में हैं। तो जब तक इनकी वैकेंसी नहीं आती तब तक ये छोटे डिपार्टमेंट में फॉर्म फिल ही नहीं करते। और लोगो है आपके इसरो का, Indian space research organisation ISRO, जो भारतीय अनुसंधान केंद्र है यानी कि रिसर्च सेंटर है, उसमें आपकी वैकेंसी आने वाली है। इनका एक नेगेटिव पॉइंट क्या है, जैसे इसरो का सतीश धवन केंद्र है, you are satellite है, इस प्रकार के जब भी ये अलग-अलग डिपार्टमेंट में ये वैकेंसी करते हैं। कैसे, मान लीजिए सतीश धवन में एक बार की, फिर ये अहमदाबाद में अलग करते हैं, अल-, इस प्रकार से जितने भी ये इनकी रिसर्च सेंटर है अलग-अलग वैकेंसी करते हैं, जिससे दो नुकसान होते हैं। एक तो विद्यार्थियों को अलग-अलग फॉर्म अप्लाई करना पड़ता है जिससे फॉर्म फीस ज़्यादा लगती है, और दूसरा ये नुकसान होता है कि इसमें ना पोस्ट बंट जाती है। यदि ये सारे इसरो के एक साथ करें तो ज़्यादा नंबर में पोस्ट देखने को मिलेगी, वरना कम पोस्ट मिलती है। तो ये आपके इसरो में इस बार वैकेंसी आ सकती है। हाई लेवल का एग्जाम रखते हैं, लेकिन एग्जाम बहुत ही कह सकते हैं आप क्वालिफाई, क्वालिफाई कर जाएंगे, ऐसा एग्जाम लिया जाता है। स्किल टेस्ट और तो बड़े अनुसंधान है तो लेंगे, स्किल टेस्ट भी होता है, नेगेटिव मार्किंग भी होती है। इसरो में इस बार वैकेंसी आ चुकी है और आगे भी आनी है। अभी जो कंप्लीट हुई है वो you are Satish Dhawan वाली भी कंप्लीट हो चुकी है, तो आगे भी इस बार इस साल यानी कि 2023 में इसरो वैकेंसी करने वाला है।
दूसरा जो आपके सामने डिपार्टमेंट है वो है डीएमआरसी। डीएमआरसी में पिछले कई वर्षों से यानी कि दो या तीन साल से वैकेंसी नहीं आई है। Delhi metro rail corporation corporation DMRC, इसमें इस बार वैकेंसी आने वाली है। आईटीआई विद्यार्थियों के लिए डीएमआरसी, इसरो, drdo और रेल यानी कि एएलपी टेक्नीशियन, चार ऐसे डिपार्टमेंट हैं जो बहुत ही हाई लेवल के हैं और यहाँ आपको यदि जॉब मिल जाती है तो आप कह सकते हैं लाइफ सेट है। डीएमआरसी में क्या होता है, क्वेश्चन आते हैं लेकिन इन्होंने इनमें नेगेटिव मार्किंग रखी जाती है और लगभग ये 40 या 45 सेकंड का टाइम देते हैं एक क्वेश्चन को करने के लिए। नेगेटिव मार्किंग भी होती है लेकिन जो प्रिपरेशन करते हैं वो कहीं ना कहीं सेट हो जाते हैं। तो मेरी तरफ से ये इसरो और डीएमआरसी दोनों ही बड़े डिपार्टमेंट है, दोनों ही इस बार वैकेंसी करने वाले हैं। डीएमआरसी में तो वैकेंसी अभी जल्द ही आने वाली है, यानी कि इस वीडियो की बनने के तीन महीने के अंदर अंदर आपकी वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। चलिए आगे जो आपके सामने वैकेंसी है वो है भारतीय रेलवे। अब रेलवे में जाने का सपना किसका नहीं होता, कौन नहीं चाहता कि मेरा सिलेक्शन रेलवे में न हो। आप सभी की कभी न कभी ख्वाहिश रही होगी कि हम भारतीय रेलवे का, इंडियन रेलवे का हिस्सा बने। तो यदि आपका भी ये सपना है तो कीजिए आज से ही प्रिपरेशन। भारतीय रेलवे आपके लिए मोस्ट सुटेबल है और इस साल यानी कि फरवरी और मार्च के अंत तक आपको इसमें बड़ी वैकेंसीज, बड़ी पोस्ट ऑफ वैकेंसीज देखने को ज़रूर मिल जाएगी। इंडियन रेलवे में जो आपके वैकेंसी आती है उनका नाम रखा जाता है एएलपी और टेक्नीशियन। एएलपी में कोई भी अप्लाई कर सकता है, आईटीआई वाले भी कर सकते हैं, ट्वेल्थ वाले भी कर सकते हैं, लेकिन टेक्नीशियन में केवल आईटीआई वाले अप्लाई करते हैं। यदि आपका सिलेक्शन एएलपी में हो जाता है तो भी अच्छी बात है, वरना टेक्नीशियन भी कम पोस्ट नहीं है, दोनों का लेवल एक जैसा रखा जाता है, एग्जाम पैटर्न सेम होता है, बस आपको क्वालिफाई एग्जाम करने के बाद वो लेते हैं, या तो एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट में या फिर टेक्नीशियन में। इनमें भी आपके नॉन टेक रखा जाता है, दो एग्जाम होते हैं, C B T one, C B T two. इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो आपको प्रोवाइड करवाया हुआ है, आप जाइए और देखिए। दो तीन दिन पहले का वीडियो है तो आप ज़रूर देखिए क्या होता है रेलवे में, क्या सिलेबस होता है। मैंने पूरा आपको एक्सप्लेन कर दिया है, मेरे पास पुराना नोटिफिकेशन था उससे मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। चलिए भारतीय रेलवे में भी आज से आप तैयारी कर सकते हैं। आगे वाला है ओपीटीसीएल। ये क्या है? ये है आपकी उड़ीसा का प्लांट या फिर उत्पादन वाला विभाग, बिजली उत्पादक है ओपीटीसीएल। तो इसमें क्या है, वैकेंसी आज या कल में आने वाली है। शॉर्ट नोटिफिकेशन शायद आ चुका है, कंप्लीट नोटिफिकेशन, फुल नोटिफिकेशन आज आने वाला है या फिर कल आने वाला है, एक दो दिन में उड़ीसा में आने वाला है। तो तैयारी कर दीजिए शुरू।
उड़ीसा राज्य में आपके लिए बड़ा अवसर है, बहुत शानदार वैकेंसी होती है। उत्पादन वाली वैकेंसीज भी अच्छी होती है, वितरण से ज़्यादा उत्पादन बेस्ट निगम मैं मानता हूँ। और ये लीजिए राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड यानी कि आर वी एन एल. आप सभी ने टेक्निकल हेल्पर की तैयारी तो कर ही रखी है। टेक्निकल हेल्पर आता है आपके वितरण के अंतर्गत और ये आर वी एन एल है राजस्थान राज्य उत्पादन निगम लिमिटेड, यानी कि ये है आपकी उत्पादन का और वो है आपके वितरण का, डिस्ट्रीब्यूशन का। तो आपको इसमें इस बार बड़ी वैकेंसी देखने को मिल सकती है। लास्ट बार जब वैकेंसी आई थी तब था आपके 2012 और अब आ गए हैं 2023, यानी कि पिछले 10 से आपके 11 सालों में यहाँ टेक्नीशियन पोस्ट पर कोई भी वैकेंसी हुई ही नहीं है। इनमें क्या होता है कि आईटीआई और टेंथ क्वालिफिकेशन रखा जाता है। सब में जो मैं आपको बता रहा हूँ सभी में यही है, आईटीआई और टेक्नीशियन ही रखा जाता है, तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। आईटीआई और टेंथ पास होना चाहिए, आईटीआई पास टेंथ पास दो आपके पास हो गई, आप इनमें एलिजिबल हैं। अब देखिए इसमें क्या होता है, जो आपकी नौकरी लगती है उसका नाम रखते हैं टेक्नीशियन, आपका नाम रखते हैं टेक्नीशियन, या फिर रखते हैं हाइडल ऑपरेटर, या फिर नाम रखते हैं प्लांट अटेंडेंट, पीए के नाम से आपको वैकेंसी मिलती है। ये बस आपके प्लांट वाइज होते हैं कि आपका किस प्लांट में सिलेक्शन हुआ है, वहाँ किस नाम से बुलाते हैं। कहीं में टेक्नीशियन, कहीं में हाइडल ऑपरेटर, कहीं में प्लांट अटेंडेंट नाम से रखा जाता है, लेकिन सैलरी सब कुछ प्रोसेस आपके सेम रहता है, बस नाम का ही अंतर है। तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, पूरी सैलरी आपको एक जैसी मिलती है। तो इस साल इसमें वैकेंसी आ सकती है और मंजूरी भी शायद मिल चुकी है। बस अब आपकी ऊर्जा मंत्री या मुख्यमंत्री जी ऐलान करेंगी, उस दिन विज्ञप्ति जारी होगी। लगभग 500-600 पोस्ट पर आपकी वैकेंसी देखने को मिल सकती है। उसके बाद देखिए N P C I L, nuclear power corporation of India. बताऊं इसमें क्या होता है। एक होता है आपकी पावर प्लांट, कौन सा? थर्मल पावर प्लांट, एक न्यूक्लियर पावर प्लांट। तो ये है आपके न्यूक्लियर वाला। इसमें प्रदूषण तो काफ़ी मात्रा में होता है, आपको पता ही है थ्योरी जो पढ़ते हैं उनको, लेकिन इसमें वैकेंसी आ चुकी है। मैं ये वीडियो दो दिन से प्लानिंग कर रहा हूँ बनाने की, लेकिन बना नहीं पाया हूँ, पर पहले से पूरा सेटल था तो इसमें से मैंने कुछ भी एडिट नहीं किया है। वीडियो आपके सामने कंप्लीट है। एन पी सी I L में वैकेंसी आ चुकी है, कल ही लास्ट नाइट को आपकी वैकेंसी का नोटिफिकेशन आ गया है, तो आप चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी दो एग्जाम होंगे, प्री और मेंस, उसके बाद स्किल टेस्ट लिया जाएगा और टेंथ प्लस आईटीआई रखी गई है, तो आप देख सकते हैं। और एग्जाम पैटर्न और सब आप इंटरनेट से पढ़ लीजिए, बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है। थर्मल के बाद न्यूक्लियर भी आपके लिए बेस्ट हो सकता है। इसमें वैकेंसी आ चुकी है।
एक है आपकी एचपी यानी कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम, भारत सरकार का निगम है, यानी कि पूर्णतः भारत सरकार के अधीन आता है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ प्लस ITI रखी गई है और अच्छी खासी सैलरी मिलती है। इसकी भी वैकेंसी नोटिफिकेशन जारी हो चुका है दो दिन पहले, तो आप अप्लाई कर दीजिए, बहुत अच्छी वैकेंसी है, आप सभी चूके मत। और इसमें भी शॉर्ट आपके टेंथ प्लस ITI रखी गई है। तो ये छोटे छोटे डिपार्टमेंट है जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। अब देखिए सेल, सेल राउरकेला, भिलाई, ये वाले होते हैं, हर साल वैकेंसी करते हैं। ये अपने अपने प्लांट के अकॉर्डिंग जितनी आप इनको टेक्नीशियन की आवश्यकता होती है उनकी वैकेंसी ये करते रहते हैं। सेल में आपकी वैकेंसी आई हुई है, एग्जाम भी होना है और आगे भी इस पर वैकेंसी आती रहेगी, तो आप प्रयास करते रहिए। आप सभी ने सुना होगा सफलता एक बार में नहीं मिलती, लेकिन लगातार मेहनत करने से, लगातार कोशिश करने से, लगातार प्रयास करने से एक दिन ज़रूर मिलती है। तो आप भी कभी ना कभी सफल होंगे, बस आपको करनी है लगातार मेहनत। यानी कि इस लगातार में यदि आप कहीं रुके तो हो सकता है आपकी सफलता आपसे दूर हो जाए, लेकिन एक दिन ज़रूर मिलेगी। अपने आप पर भरोसा रखने से एक बार सफलता ज़रूर मिलती है। तो सेल में भी बड़ी वैकेंसी आने वाली है, लेकिन इसमें क्या होता है, आपकी अप्रेंटिसशिप मांगते हैं तो वो भी आपको किया हुआ होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर पाएंगे। अब देखिए मैंने जो लास्ट में ले रखा है वो सबसे बड़ा डिपार्टमेंट है, सबसे इजी लेवल का एग्जाम पेपर करवाता है और आप सभी को इसका तो एक्सपीरियंस हो चुका होगा। drdo ने अभी रिसेंटली एग्ज़ाम लिया है, सब अवगत है कैसे पूछता है drdo क्वेश्चन, कैसा इसका एग्ज़ाम लेवल होता है, क्या सिलेबस होता है, इस पर तो बताने की आवश्यकता ही नहीं है क्योंकि आप सभी ने इसका एग्ज़ाम दे रखा है। मैं drdo का क्यों लेकर आया हूं, आप सभी सोच रहे होंगे कि सर drdo का एग्ज़ाम अभी तो हुआ है, अब बार-बार क्या drdo vacancies निकालता रहेगा। जी हाँ, एक आपने नाम तो सुना होगा कि हर डिपार्टमेंट के पास अपना पावर होता है, वो जब भी चाहे वैकेंसी निकाल सकता है। तो drdo उसी पावर का यूज करने वाला है और इसके पास जो पावर है उसमें लिखा हुआ है कि drdo सेप्टम सेप्टेम 15 तक वैकेंसी करेगा। यानी कि सेप्टम नाइन, नाइन हुई थी, आपको पता है, आप में से कई विद्यार्थियों ने उनमें पेपर दिया था। उसके बाद सेप्टम 10 में आप सभी ने पेपर दिया है और इसके बाद 5 वैकेंसी लगातार और आनी है। सेप्टम 11, 12, 13, 14 और 15, 5 डिपार्टमेंट के पास पावर है, वो 5 वैकेंसीज और निकालेगा। हो सकता है साल में 2 वैकेंसी कर दे, साल में 1 वैकेंसी कर दे, लेकिन सेप्टम 15 तक ये पोस्ट फिल करेगा। इनके पास पोस्ट खाली है। तो ये आपके लिए वैकेंसीज हर साल करता जाएगा जब तक सितंबर पंद्रह नहीं हो जाता। तो आप सभी को सिलेबस पता है, बस आज से पढ़ते रहिए। हो सकता है कभी भी टेक्नीशियन का रिजल्ट आए और एडमिन एंड अलाइन के पेपर हो और उसके बाद आपको फिर से देखने को मिल जाए DRDO सितंबर 11 वैकेंसी का नोटिफिकेशन। तो ये थे आज की इम्पोर्टेंट पंद्रह से ज़्यादा डिपार्टमेंट। चलिए मैंने आपको कुछ और नहीं बताया, वो भी बता देता हूँ। क्यों? ये तो थे बड़े बड़े डिपार्टमेंट जो मुझे अच्छे लगे और जिनमें अभी वैकेंसीज आनी है और जिनको मैं टॉप लेवल का मानता हूँ। लेकिन कुछ ऐसे भी डिपार्टमेंट है जो मेरी नज़र में नहीं आई, लेकिन हो सकता है वो आपके लिए एक टॉप लेवल के हो। जैसे पंजाब बोर्ड है, ये हर साल लगभग वैकेंसी करता है, लेकिन इस बार इसके पास पूरी पोस्ट भरी हुई है, तो हो सकता है पंजाब में आपको इस बार वैकेंसी देखने को न मिले, लेकिन कभी न कभी देखने को मिलेगी। दूसरी आपके होते हैं यूपी में हर बार आपको मिलती है यूपी वीसीएल, यूपी आरवीएनएल, यूपी की उत्पादन निगम में वो इस बार फिल हो चुकी है। और छोटे छोटे डिपार्टमेंट और भी होते हैं जिस बार, जैसे इस बार इंडियन नेवी में वैकेंसी आई है। आज से पहले इंडियन नेवी में कभी भी वैकेंसी नहीं आई, इस बार आई है। यानी कि कोई ऐसे भी डिपार्टमेंट है जो पहली बार वैकेंसी करने जा रहे हैं, तो हो सकता है 2023 में आपको वो भी डिपार्टमेंट मिल जाए, तो आप उसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। तो छोटे-छोटे अपने राज्य के उत्पादन निगम होते हैं, वो भी अप्लाई करते हैं। जैसे इस बार एमपी में आपको बहुत बड़ी वैकेंसीज देखने को मिल सकती है। एमपीटीयू हुआ, उसकी वैकेंसी हो चुकी है, वो तो ट्रेनिंग ऑफिसर की थी। इस बार एमपी उत्पादन निगम में या उत्पादन में आपने वैकेंसी कर सकता है। मध्य प्रदेश में उत्पादन की सीटें अभी खाली है। उसके बाद देखिए सीपीआई, सीपीआरआई का अभी एग्जाम हुआ, यानी कि केंद्रीय अनुसंधान वाले का एग्जाम हुआ, और ये वैकेंसी आज से पहले कभी नहीं आई थी, पहली बार वैकेंसी आई थी। तो हो सकता है कई ऐसे डिपार्टमेंट हो जिसने आज तक वैकेंसी नहीं की है, लेकिन अब वैकेंसी कर सकते हैं। तो तैयारी शुरू रखिए अपनी, लगातार कंटिन्यू कीजिए। मैं तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, टेक्निकल आप सभी का मजबूत है, नॉन टेक पर फोकस कीजिए, क्योंकि आप सभी ने अब लगातार आप देख रहे हैं जहां भी एग्जाम हो रहा है नॉन टेक बराबर पूछा जा रहा है। जैसे drdo हो गया, इसरो हो गया, डीएमआरसी हो गया, रेलवे तो पूरा नॉन टेक है, टेक्निकल तो उसमें केवल 75 क्वेश्चन आएंगे और दो सीबीटी होंगे, उनमें नॉन टेक मेन रहेगा। तो कीजिए तैयारी, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड वीडियो को शेयर भी कीजिए। इसी प्रकार की न्यूज़ नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहेगी।